आज Doubtnut ऐप डाउनलोड करें। Doubtnut पर अपने सभी गणित, रसायन विज्ञान, भौतिक विज्ञान और जीव विज्ञान के डाउट्स का करो सफाया। बस प्रश्न की फोटो खींचो, एक ही प्रश्न को क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सोल्यूशन पाओ। अभी डाउनलोड करें।
नमस्कार। यदि a बराबर एक दो पाँच, बी बराबर एक दो पाँच सात, सी बराबर दो पाँच आठ, तो निम्न में से कौन सा समुच्चय रिक्त समुच्चय होगा, ये आप लोगों को बताना है। तो देखिए सबसे पहले ए विकल्प की जांच कर लेते हैं। ए माइनस सी दिया गया, यानी ए के अवयवों में से सी के अवयवों को हटा दीजिए। तो देखिए यहाँ पर क्या एक सी में है, नहीं है तो एक आएगा। क्या दो सी में है, है हट जाएगा। पाँच सी में है, हट जाएगा। तो यहाँ पे ये आया तो ये तो फाई नहीं है, इसका मतलब पहला विकल्प तो गलत हो गया। फिर दूसरे विकल्प की बात करते हैं तो ये दिया गया है बी माइनस सी। तो यहाँ पे देखिए बी में से सी के अवयवों को हटा दीजिए। तो यहाँ देखिए यहाँ पे एक आएगा, बिल्कुल दो और पाँच सी में है, दो और पाँच हट जाएगा, सात आएगा जी बिल्कुल सात भी आएगा। तो ये भी आपका फाई नहीं है, इसका मतलब ये विकल्प भी हट जाएगा। फिर इसके बाद में बात करते हैं सी विकल्प के बारे में, तो ये दिया गया है बी माइनस ए। तो देखिए बी जो समुच्चय है उसमें एक है वो ए में है, नहीं हट जाएगा, दो है ए में है हट जाएगा, पाँच है ए में है हट जाएगा। क्या बचा, केवल बी के पास सात बचा। तो ये भी आपका फाई नहीं है, इसका मतलब तीसरा समूह, तीसरा जो विकल्प है वो भी गलत हो जाएगा। फिर बात करते हैं आखिरी विकल्प के बारे में, ए माइनस बी के बारे में। तो देखिए ए में से बी के अवयवों को हटाना है। तो देखिए एक हट गया, दो भी हट गया, तीन भी हट गया, ए के पास तो एक हट गया, दो हट गया, पाँच हट गया। तो यहाँ पे तीन के पास में तो कुछ भी नहीं बचा, तो ये कैसा बन गया, यहाँ पे रिक्त समुच्चय बन गया। अतः इस प्रश्न का जो सही उत्तर है वो आपके पास आखिरी विकल्प होगा। धन्यवाद।
कक्षा छठी से बारहवीं से लेकर NEET, I I T, JEE वो एडवांस के लेवल तक एक करोड़ से ज्यादा छात्रों का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut ऐप या WhatsApp करें अपने सारे डाउट्स आठ चार सौ चार सौ चार सौ पर।